हेलो फ्रेंड्स, आपका मेरे चैनल पर स्वागत है। आज जो मैं कहानी लेकर आई हूँ उसका नाम है budhiya ki sui. दोस्तों, आप मेरी वीडियो को अंत तक देखें और लाइक करें, अपने दोस्तों को share करें और जो मेरे वीडियो में नए आए हों तो वो सब्सक्राइब करें। चलिए कहानी शुरू करते हैं। एक बार किसी गांव में एक बुढ़िया रात के अंधेरे में अपनी झोपड़ी के बाहर कुछ खोज रही थी। तभी गांव के ही एक व्यक्ति की नज़र उस पर पड़ी। अम्मा, इतनी रात में रोड लाइट के नीचे क्या ढूंढ रही हो? व्यक्ति ने पूछा। कुछ नहीं, मेरी सुई गुम हो गई है, बस वही खोज रही हूँ, बुढ़िया ने उत्तर दिया। फिर क्या था, वह व्यक्ति भी महिला की मदद करने के लिए रुक गया और साथ में सुई खोजने लगा। कुछ देर में और भी लोग इस खोज अभियान में शामिल हो गए और देखते देखते पूरा गांव ही इकट्ठा हो गया। सभी बड़े ध्यान से सुई खोजने में लगे हुए थे कि तभी किसी ने बुढ़िया से पूछा, अरे अम्मा, जरा ये तो बताओ कि तुम्हारी सुई गिरी कहाँ थी? बेटा, सुई तो झोपड़ी के अंदर गिरी थी, बुढ़िया बोली। ये सुनते ही सभी क्रोधित हो गई और भीड़ में से किसी ने ऊंची आवाज में कहा, कमाल करती हो अम्मा, हम इतनी देर से सुई यहाँ ढूंढ रहे हैं जबकि सुई अंदर झोपड़े में गिरी थी। आखिर सुई वहां खोजने की बजाय बाहर क्यों खोज रही हो? क्योंकि रोड पर लाइट जल रही है इसलिए, बुढ़िया बोली। दोस्तों, शायद ऐसा ही आज के युवा अपने भविष्य को लेकर सोचते हैं कि लाइट कहाँ जल रही है। वो ये नहीं सोचते कि हमारा दिल क्या कह रहा है, हमारी सुई कहाँ गिरी है। हमें चाहिए कि हम ये जानने की कोशिश करें कि हम किस फील्ड में अच्छा कर सकते हैं और उसी में अपना कैरियर बनाएं, ना कि भेड़ चाल चलते हुए किसी ऐसे फील्ड में घुस जाएं जिसमें बाकी लोग जा रहे हों या जिसमें अधिक से अधिक पैसा हो।